नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका लाइट बल्ब में। मैं हूं अनमोल ठाकुर। जब भी हम India एंड russia की रिलेशनशिप की बात करते हैं तो हमें ओल्ड ग्लोरी की याद आती है, जब रशिया हमारे साथ हर एक कदम में खड़ा था। लेकिन प्रेजेंट टाइम में s jaishankar ने बहुत राइटली एक्सप्लेन किया है कि रशिया हमारे लिए कितना जरूरी है और वो एक सच्चा और पुराना दोस्त है। तो सिर्फ हमें उसे defence and geopolitical concern से इसे नहीं देखना चाहिए, बल्कि उससे कई गुना ज़्यादा है और डीप टाइज हैं India एंड russia के बीच में। तो जब भी आप वर्ल्ड मैप को देखते हो तो आपको यहाँ पे दिखेगा सबसे बड़ी कंट्री लैंड मास में वर्ल्ड में, जो कि रशिया है, और इसको लीड कर रहे हैं व्लादिमीर putin. इसको लीड करने के साथ जब वो 2000 में आए तब से लेकर के अभी तक India और रशिया का रिलेशनशिप आप आफ्टर जो सोवियत वार है बहुत ज़्यादा डीपन हुआ, और इसलिए putin, व्लादिमीर putin हमेशा चाहते हैं कि India से उनका रिलेशनशिप हमेशा अच्छा रहे। यहाँ पे जब आप jaishankar को देखोगे तो jaishankar ने यह बताया, says the depth of India relationship goes beyond the defence. और यहाँ पे ये क्लियरली दिखाता है कि किस तरह से कंसर्न करता है India russia के साथ रिलेशनशिप को, और वो फ्यूचर में भी रशिया के साथ कितना अच्छा रिलेशनशिप रखना चाहता है। जब आप प्राइम मिनिस्टर मोदी के विजिट को रिसेंटली यूनाइटेड स्टेट्स में देखा होगा तो इससे एक मेजर कंसर्न हुआ होगा इवन रशियंस के माइंड में कि अब तो India बहुत ज़्यादा defense बाय कर रहा है, इवन टेक्नोलॉजिकल शेयरिंग है और मेजर बाइंग ट्रेड साइन किया है यूनाइटेड स्टेट्स के साथ, तो इससे India और russia का रिलेशनशिप कहीं हार्म ना हो जाए। लेकिन यहाँ पे इसलिए s jaishankar सामने आए और उन्होंने पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर किया India को, तो उसे सुनते हैं यहाँ पे। तो आपने देखा इस तरह से jaishankar ने जियोपॉलिटिकल लॉजिक की किस तरह से बात की है और एबिलिटी India की russia के रिलेशनशिप के साथ। और इन्होंने ये भी बोला है कि इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी जो है दोनों कंट्री के बीच पहले से बहुत ज़्यादा है और वो और भी ज़्यादा बढ़ने वाली है इन फ्यूचर। जब आप ये मैप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि एक्चुअली में russia जो है यूक्रेन के साथ वार के टाइम में कैसे खुद को टैकल किया और सही मामले में उन्होंने ये दिखाया कि वो वर्ल्ड के लीडर तो नहीं लेकिन खुद इतना कमज़ोर नहीं हुए हैं कि उनके ऊपर कोई भी हावी हो सके। यूक्रेन के मामले में आपने सबने देखा कि यूनाइटेड स्टेट्स के साथ यूरोपियन यूनियन पूरी मिली हुई है और आर्म्स लगातार पहुंच रहा है, लेकिन रशिया ने बहुत ही अच्छे तरीके से इस वार को कहीं ना कहीं विक्ट्री की ओर ले गए। और जब वहां पे म्यूटिनी हुई वैगनर कम्युनिटी की तो उन्हें भी रशिया ने कैसे टैकल किया और सारी चीज़ों को न्यूट्रलाइज कर दिया। तो India और russia relationship को आप जब देखते हो तो पिछले ही साल सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी हम लोगों ने डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप का मनाया। That means इस साल सेवेंटी सिक्स्थ ईयर हमारे रिलेशनशिप को हो चुके हैं। और इसके साथ India और russia relationship ने हमारे इंडिपेंडेंस से ही अभी तक साथ हैं और शेयर नेशनल इंटरेस्ट है हमारा रशिया के साथ। इसमें कई सारे मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें UN, BRICS, G twenty and Shanghai Cooperation Organisation जैसी ऑर्गेनाइजेशन शामिल है। अब इन सारी जगहों पे होते हुए आपको लगेगा कि India relationship जब इतना अच्छा है तो हमने defense वाइज उसे कम क्यों कर दिया है और अभी सिर्फ defense की नज़र से ही हमें क्यों नहीं देखना चाहिए। देखिए, कहीं ना कहीं वर्ल्ड का सैंक्शंस है और हमें भी मॉडर्न इक्विपमेंट चाहिए, साथ में टेक्नोलॉजी, और वो भी कम दाम में। इसीलिए हमें मूव करना पड़ता है इसराइल और यूनाइटेड स्टेट्स जैसी कंट्री के साथ अपने नेशनल इंटरेस्ट को देखते हुए। लेकिन हमने यहाँ पे अपनी फ्रेंडशिप को रशिया के साथ कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। आप सब ने यूक्रेन वार में देखा, जब भी यूनाइटेड स्टेट्स या यूएन ने एक साथ यूनिलैटरली एक्शन लेना चाहा रसिया के अगेंस्ट, तब हमने उसे रोका और हम उसके पार्टी नहीं हुए। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं दिखता है कि India ज़्यादातर रसिया के साथ है। और इसके साथ आप सबको पता होगा लेनिन जो कि कम्युनिस्ट रिवॉल्यूशन लाए थे रसिया में, उन्होंने अपने टाइम में मॉडर्न India में इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल का बहुत सपोर्ट किया था बढ़ चढ़ के कि India को फ्रीडम मिलना चाहिए। और यहाँ पे जब आप रसिया को देखते हो तो रसिया की एक स्ट्रैटेजिक लोकेशन आपको यहाँ पता चलेगी, मॉस्को बिल्कुल यूरोप के पास है। यही एक मेजर कंसर्न है कि वैगनर म्यूटिनी जब हुई थी तो वैगनर फोर्सेस आसानी से मॉस्को पहुंच सकते थे, इसलिए व्लादिमीर putin बहुत ही रिस्ट्रिक्टिव है और इस एरिया को ही पूरा जब्त कर लिया और उससे पहले ही उनको रोक दिया। तो लेकिन जब ये हुआ तो इसके लिए दो कंट्री जो रिस्पॉन्सिबल है वो है यूरोपियन यूनियन और यूनाइटेड स्टेट्स। यूरोपियन यूनियन में सॉरी 27 कंट्रीज हैं, याद रखिएगा। तो ये सारी जो कंट्रीज एक साथ मिल करके इस पूरी की पूरी कॉन्स्पिरेसी को की थी। इसमें ये देखा गया था कि सीआईए और यूनाइटेड स्टेट्स का बहुत ज़्यादा रोल था ताकि आसानी से यहाँ पे वैगनर म्यूटिनी को भड़का करके एक कूप क्रिएट किया जाए मॉस्को में और व्लादिमीर putin को उनके पोस्ट से हटाया जाए या फिर बहुत ज़्यादा ब्लड शेड हो रसिया में। लेकिन ये हुआ नहीं और इसे रसिया ने बहुत ही आसानी से काउंटर किया। तो यहाँ पे एक थ्योरी है, आप सबको पता होगा, अगर दुश्मन को हरा ना सको तो उनके डिवीजन कर दो। तो यहाँ पे ये उन्होंने वही किया है, डिवीजन करने की कोशिश की, लेकिन वो बहुत बदतर तरीके से फेल हुए। अब जब आप ट्रेड देखोगे India एंड रसिया के बीच तो यूएसएस 50 बिलियन बायलैटरल ट्रेड है हमारा अभी, और यूएसएस 30 बिलियन जो है, यूएस 30 बिलियन 2025 तक हमारा हो जाएगा, ये हमारा गोल है। लेकिन ये इससे ऊपर भी जा सकता है बिकॉज हमने जो अभी क्रूड ऑयल खरीदना शुरू किया है उससे हम लार्जेस्ट ऑयल इंपोर्टर बन चुके हैं रसिया से क्रूड ऑयल का, जिसे हम रिफाइन करके इवन यूरोप को लेते हैं और यूरोप यहाँ पे डबल स्टैंडर्ड दिखाता है, हमें ही कमेंट करता है कि तुम क्रूड ऑयल खरीद रहे हो रसिया से। और यहाँ पे बायलैटरल ट्रेड जो है India के बीच 2020 में अगर आप देखो यूएसडी 8.1 बिलियन रह चुका है। अब ज्वाइंट मिलिट्री प्रोग्राम्स की जब भी हम बात करते हैं तो आपको एग्जाम का याद होता होगा, बिकॉज एग्जाम में ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है। और यहाँ पे आप देखोगे India लगातार एक्सरसाइज कंडक्ट करता है इंदिरा, जो कि ट्राई सर्विस है, जल सेना, वायु सेना और स्थल सेना तीनों के साथ मिल करके एक साथ इंदिरा कंडक्ट करता है, याद रखिएगा। ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल बहुत पॉपुलर है, आप सबको पता होगा। और fifth generation fighter jet programme, ये माइट भी आप लोगों को नहीं पता होगा बिकॉज India एंड russia मिल करके fifth generation fighter jet programme को डिजाइन कर रहे हैं, जिसके वजह से हम आसानी से फिफ्थ जनरेशन फाइटर प्रोग्राम्स को India में ही लॉन्च करके बहुत सारी इकोनॉमिक बेनिफिट भी होगा हमें, और दूसरे ही साथ हम ईजिली चाइना और उसके जैसे कई दुश्मनों को ईजिली काउंटर कर पाएंगे। और पाकिस्तान तो अब दुश्मन रहा नहीं, वो खुद के प्रॉब्लम से निपट नहीं पा रहा है। सुखोई को अगर आप देखो तो India ने ऑलरेडी खरीद चुके हैं और इसके साथ टैक्टिकल ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट का डील ऑलरेडी साइन हो चुका था और वो India मैन्युफैक्चर हो रहा है। और with twin engine utility helicopters जो है वो ऑलरेडी मैन्युफैक्चर हो रहा है हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड के साथ। तो रसिया ने ऑलरेडी बहुत सारी टेक्नोलॉजी India को दे दी है। आप सबको याद होगा स्पेस में जाने के लिए भी रसिया ने हमें टेक्नोलॉजी दी थी। और इवन 1970 वार वन का वार कौन भूल सकता है, जब रसिया सामने आकर के यूनाइटेड स्टेट्स के खड़ा हो गया था कि तुम India के ऊपर कुछ नहीं बोल सकते, जब हमने बांग्लादेश को लिबरेट किया था। तो आपको कैसा लगा वीडियो, और इसके साथ आपसे एक क्वेश्चन है कि India एंड russia relationship के बारे में आपके क्या थॉट है, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तब तक के लिए thank you for watching, enjoy करते रहिए अपने लाइफ को। मिलते हैं फिर से।